नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिलाष पाटिल और मैं स्वागत करता हूँ मेरे चैनल GAME OF CANDLES में। तो आज फिर से आपको एक सच्चाई बताऊंगा जो मैंने खुद एक्सपीरियंस की है। और एक्सपीरियंस यानी कि जो कुछ भी मैं एक्सपीरियंस कर रहा था, स्ट्रगलिंग डेज जो थे मेरे उस टाइम पर, वो टाइम पे मैंने खुद को कैसे समझाया है। जो भी लॉस होता था या फिर जो भी प्रॉफिट होता था उसको एक्सेप्ट करने की जो साइकोलॉजी मैंने बिल्ड की है, तो किस टेक्निक से की है, तो वही टेक्निक आपको ज़रूर बताऊंगा। कि वही बताऊंगा कि जो सच है, जो मैंने खुद को समझाया उस नज़रिए से, वो एक बात मैंने अप्लाई की, वो बात मैंने खुद को समझाई कि यही तेरी रियलिटी है और तुझे इसे अपनाना ही होगा। उसके ऊपर से मुझे जो भी प्रॉफिट होता था या लॉस होता था वो मुझे समझ में आया कि कैसे साइकोलॉजी को कंट्रोल कर सकता हूँ मैं। तो वही रियलिटी आपको बताऊंगा। और सबसे पहले तो मैं thank you बोलना चाहूँगा सबको कि जो मेरा लास्ट वीडियो था कि थ्री इयर्स वेस्टेड वाला, तीन साल मेरे ख़राब हो गए वाला, तो वो वीडियो को इतना प्यार मिला है, इतना प्यार मिला है, हज़ार से ऊपर कमेंट्स हो चुके हैं, नौ हज़ार के ऊपर लाइक्स हो चुके हैं, एक लाख के ऊपर व्यूज़ हो चुके हैं। तो थैंक यू सो मच। मैं बहुत दिन से वीडियो बना रहा था, मेरा जो भी कुछ एक्सपीरियंस है वो लोगों के साथ शेयर कर रहा था, बट उस टाइप के व्यूज़ नहीं मिल रहे थे और उसने मुझे अच्छे खासे सब्सक्राइबर्स भी दे दिए। तो मुझे बहुत खुशी हो रही है इस बात की कि लोग समझते बात को, अगर सच्चाई अगर बताई जाए या सच्चाई जो मेरी दिल की जो आवाज़ थी या फिर जो मैं सच बता रहा था वो आप लोगों तक पहुंचा, आप लोगों ने उसे महसूस किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। और जिन्होंने भी अभी, अगर आप न्यू हो, होंगे, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए होंगे और ये वीडियो देख रहे होंगे, तो वो पहले वाला थ्री इयर्स वेस्टेड वाला वीडियो ज़रूर देख लेना। आपकी सच में TRADING की जो भी जर्नी होगी वो चेंज हो जाएगी अगर अभी अभी लॉस कर रहे होंगे तो, ठीक है। तो thank you so much for that video, for love and support जो आपने शो किया। तो ठीक है, तो आज के वीडियो में जो बताने जा रहा हूँ वो, वो भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। वो बात इतनी इम्पॉर्टेंट है कि आप खुद को बता सकते हो कि मैं क्या हूँ और खुद को कैसे वो साइकोलॉजी डेवलप कर सकते हैं जो मैंने की थी कि प्रॉफिट और लॉस को लेके जो आदमी एक्सेप्ट नहीं कर पाता है। तो रियलिटी बताऊंगा आपको, रियलिटी आप खुद भी सोचने पे मजबूर हो जाओगे कि ऐसा भी कुछ सोचा जा सकता है TRADING के लिए। तो सिर्फ वीडियो को आखिर तक ज़रूर करना, देखना। और मुझे थोड़ा सा ऐसा ये लग रहा है कि कुछ लोग वीडियो देख लेते हैं, लाइक भी कर देते, बट सब्सक्राइब नहीं करते, तो सब्सक्राइब भी कर देना, लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करते, जो इम्पोर्टेंट बात है, तो बात यह है कि सबसे पहले आपने TRADING क्यों शुरू की थी, ये खुद से सवाल पूछना है, ठीक है। पहला सवाल हो गया कि खुद से पूछ लिया कि आपने TRADING क्यों शुरुआत की थी। आपको फ्रीडम चाहिए था या आपको खुद खुद किसी के हाथ के नीचे काम नहीं करना था, आपको यहाँ पे इजी मनी दिख रहा था, यानी कि थोड़ा फार कुछ तो भी स्क्रीन पे देखा, अपने मोबाइल से घर बैठे काम हो गया और कहीं दुकान नहीं डालनी है, कोई एक्सपेंडिचर नहीं लगने वाला है, कोई कहाँ पे बिजनेस के लिए एक जो अमाउंट लगता है सर्टन अमाउंट, इनिशियल अमाउंट, वो यहाँ पर नहीं लगता है, आप छोटे छोटे अमाउंट से शुरू कर सकते हो। तो बहुत से रीजंस भी है जिसके बेस्ट बिजनेस है ये, उसके वजह से लोग इसमें इजी मनी के तौर पे इसको लेके आ जाते हैं। वो भी आपने जो भी कुछ बातें देखी होगी, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, जो भी कुछ आपने सोच के TRADING सिलेक्ट किया होगा तो फिर से वो बात के बारे में एक बार ज़रूर सोचना कि जब आपने TRADING शुरुआत की थी तो आपको उसमें से कुछ भी मिल रहा है कि नहीं, यानी सिंपल प्रॉफिट हो रहा है कि नहीं, आप कमा पा रहे हो कि नहीं। तो क्यों नहीं कमा पा रहे हो, ये सब बातों के रीज़न आपके पास खुद है। आपको खुद पता है कि आपकी गलतियाँ कहाँ हो रही है, पर आप समझ नहीं पा रहे हो। तो वो जो प्रॉफिट वाला जो होता है ना, कि एक तो सबसे बड़ा बिगेस्ट रीज़न मुझे यहाँ पे नज़र आता है कि ओवर TRADING करते लोग, यानी बार बार ट्रेड कर ले, प्रॉफिट होता है, अच्छा खासा मार्केट देता है और लॉस भी होता है तो उस दिन बंद नहीं कर पाते, वो लॉस को कवर करने के चक्कर में ओवर TRADING करते रहते हैं। तो ये जो साइकोलॉजी आती है ना, ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है मार्केट का और TRADING का। तो वो साइकोलॉजी को दूर करने के लिए आपको एक बात बताऊंगा। अब सिंपल सी बात मुझे बताइए कि एक खुद को ही पूछिए सवाल कि जैसे कि अब मान लीजिए एक आधा एग्जाम्पल कि एक, एक आदमी है और वो आदमी को कुछ भी नॉलेज नहीं है मार्केट का, सिर्फ इतना बेसिक नॉलेज है कि ऊपर जाता है तो सी लेना पड़ता है, नीचे आता है तो पी लेना पड़ता है OPTIONS TRADING में। तो वो क्या करता है, गिन के दस ट्रेड अगर उसको करने आप बोलोगे ना तो हंड्रेड परसेंट उसके पास तो भी राइट आएंगे ही आएंगे। सीधा सीधा प्रोबेबिलिटी के जैसा गेम है, आप कॉइन टॉस करिए, आप गलती से भी आप खुद ही अपने बेड पे ही कॉइन टॉस करके देख लिए, वहाँ पे तो आप कोई स्टडी भी नहीं कर रहे, वहाँ पे तो आप कोई कोई कुछ भी नहीं एनालिसिस लगा रहे, बस कॉइन फ्लिप कर रहे हो। बस कॉइन फ्लिप करके देख लीजिए, प्रोबेबिलिटी के अनुसार आपके पाँच बार हेड्स या पाँच छः बार या चार बार आपका हेड्स आएगा और बाकी के बार टेल्स आएगा। यानी कि ऐसा नहीं होगा कि दस से दस बार आपका हेड ही आया और दस के दस बार टेल ही आया। तो इतनी सिंपल बात है कि अगर आपने किसको नॉलेज भी नहीं है उसको भी अगर TRADING, TRADING के ऊपर यानी TRADING करने को बोल दिया और दस ट्रेड ले ले, तो उसके भी कहीं ना कहीं चार या पाँच बार वो राइट होगा यानी होगा ही। यानी उसने बोला सी होगा मार्केट ऊपर जाएगा तो मार्केट ऊपर जाएगा ही जाएगा। अगर उसने पाँच इसमें बोला कि मार्केट नीचे जाएगा तो नीचे जाएगा ही जाएगा, भले ही वो पाँच बार रॉन्ग हो जाए या छः बार रॉन्ग हो जाए, पर वो चार या पाँच बार वो राइट होगा ही होगा। उसको नॉलेज जीरो है फिर भी, फिर भी होगा। और यही आपके साथ हो रहा है कि आपको पता तो सब कुछ है, आपको प्रॉफिट भी होता है, मार्केट आपको देता भी है। ऐसा कोई नहीं है कि पूरे द-, महीना भर तीस के तीस दिन ही लॉस करते बैठा, ऐसा कोई नहीं है कि जो तीसों की तीस दिन लॉस करा। जी आपने अगर दस ट्रेड लिए होंगे आज तो पूरे दस के दस आपके कंटिन्यूअसली रॉन्ग हो गए, ऐसा नहीं होगा।
तो ये क्यों नहीं हो रहा है? फिर भी ये बातें खुद सोच के देखिए। तो इसके पीछे का रीज़न ये है, सबसे पहले दूसरा सवाल आपसे खुद ने ये पहला सवाल तो पूछ लिया होगा कि क्यों trading स्टार्ट की थी, और दूसरा सवाल ये पूछ लेना खुद से कि आपकी मीन्स अभी वो शब्द शब्द मैं यूज़ नहीं कर सकता, अच्छा नहीं लगेगा बहुत से लोगों पर, खुद को पूछ लेना कि आपकी इंडिविजुअल पर्सनैलिटी मीन्स आप, आपकी समझ लीजिए कि आप अगर बाहर गिर गए घर के तो आप कितने पैसे कमा सकते हो। आप कहीं एजुकेटेड हो तो आप जॉब कर सकते हो, आप अगर बारहवीं पास हो तो आप कहीं पे काम पे जा सकते हो। तो सिंपल आपको अगर बाहर काम करके विदाउट trading अगर किए, अगर कहीं दुकान भी डाल दी या आपकी शॉप है, बिजनेस है, वहाँ से आप कितना डेली कमा रहे हो ये खुद से पूछो, आप कमा कितना सकते हो बाहर। अगर आपको विदाउट trading, अगर trading में कुछ नहीं हो रहा है, अगर दूसरा कुछ करते हो आप, तो आपको बाहर कौन पूछेगा और कितने रुपए देगा, ये खुद से पूछिए। अगर आपको लगता है कि हज़ार रुपये भी मेरे लिए बहुत हो गए दिन के, या पाँच सौ रुपये भी मेरे लिए बहुत हो गए दिन के, तो फिर मार्केट दे रहा है आपको पाँच सौ और हज़ार रुपये, तो आप कम क्यों समझ रहे हो? खुद से डायरेक्ट सवाल करना है बात कि मेरी बाहर औकात है क्या कि मैं जो बाहर अभी यूज़ कर लिया, सॉरी बुरा लगेगा बहुत जनों को, बट औकात है क्या कि मैं बाहर जाऊँ तो मुझे पाँच सौ रुपये कोई दे दे या हज़ार रुपये मैं कमा सकता हूँ। जितने भी आपकी जो भी यानी जो भी ये होगी कि मैं लायकी होगी या फिर हज़ार रुपये मैं ला सकता हूँ, तो आपको अगर मार्केट उससे ज़्यादा भी दे रहा है तो आप ले क्यों नहीं रहे हो? आपको अगर पाँच सौ रुपये मार्केट दे रहा है जो बाहर नहीं देने वाला कोई आपको पता है, तो मार्केट दे रहा है तो बंद क्यों नहीं कर रहे हो, क्यों नहीं खुशी खुशी ले रहे हो? और पाँच सौ रुपये लॉस अगर हो रहा है तो क्यों बंद नहीं कर रहे हो? क्योंकि पाँच सौ रुपये आपको कोई देने नहीं वाला। अगर इतना ही देना चाहते हो, किसी को मांग के देख लीजिए या फिर कहीं कहीं नोट खर कर खर्च करके देख लीजिए, आप पाँच सौ रुपये खर्च नहीं कर पाओगे। बट लॉस होता है तो वो डिजिटली होता है, नंबर ऐसे घूमते रहते, इसलिए आपको कुछ नहीं लगता है। ये माइंड की साइकोलॉजी है, आदमी की साइकोलॉजी है, ये बात को समझो। बाहर पाँच सौ रुपये भी आप सौ रुपये भी खर्च नहीं करोगे, बट जब डिजिटली पाँच सौ लॉस होगा तो आप बाहर नहीं निकलोगे, क्योंकि आप वो पाँच सौ को अंडर एस्टिमेट कर रहे हो, कम समझ रहे हो। इसीलिए लॉस हो रहा होगा पाँच सौ रुपये और आपके औकात के बाहर है पाँच सौ रुपये। औकात के बाहर यानी क्या है, गलत मत लेना, बट समझ लीजिए कि आप बाहर गिरे हो घर के, trading ना करते हो, आप पाँच सौ रुपये ला सकते हो क्या, या आपको पाँच सौ रुपये ईजी लगते हैं क्या खर्चने के लिए? अगर नहीं लगते तो यहाँ पे फिर मिल रहे हैं, मार्केट दे रहा है, या फिर आप, आपको ईजीली लॉस हो रहा है तो आप बंद क्यों नहीं कर रहे हो? तो ये इतनी Simple Psychology है कि खुशी-खुशी अपने उम्मीद के ऊपर हमने trading स्टार्ट की थी तो हम सोचते थे हज़ार रुपये भी दिन के निकल गए। बहुत से लोग मुझे बोलते हैं सर ऐसी कोई स्ट्रैटेजी बता दो कि जो मुझे पाँच सौ और हज़ार रुपये भी दे दिया तो मुझे बहुत हो जाएगा। हज़ार रुपये यानी क्या हो गया, बीस दिन भी दस दिन भी trading करते हो, दस दिन भी प्रॉफिटेबल रहते हो तो भी दस हज़ार रुपये हो गए बैठे बैठे घर पे।
तो लोग बोलते हैं पाँच सौ हज़ार वाली स्ट्रैटेजी बता दो जिससे पाँच सौ हज़ार भी बहुत हो गए मेरे लिए। बट जब देता है ना मार्केट तो लेते नहीं है लोग, और मार्केट देता है, मार्केट गलत नहीं है, मार्केट देता है। ये कभी मत बोलना, गाली मत देना मार्केट को, कभी बुरा मत बोलना मार्केट को, क्योंकि मार्केट देता है। गलती आप में है, आप एक्सेप्ट नहीं करते, क्योंकि ह्यूमन साइकोलॉजी है, ये गेम है साइकोलॉजी का। तो ये बात जब मैंने महसूस की कि हम छोटे से छोटे पाँच सौ रुपये को अंडर एस्टिमेट करते, पर किसी को गिफ्ट देना होता है या किसी को देने होते, खर्च करने होते, तो पाँच सौ खर्च नहीं पाते, और यहाँ पे लॉस पे लॉस किए जा रहे, ब्रोकरेज ही दे दे रहे पाँच सौ रुपये, तो क्यों दे रहे मार्केट को? और जब पाँच सौ की जगह हज़ार रुपये मार्केट दे रहा है तो हम बंद क्यों नहीं कर रहे, क्यों हम लालच में गिर रहे हैं? तो ये साइकोलॉजी को समझना बहुत इंप्रूव हो जाएगी आपकी साइकोलॉजी। इसको सिर्फ अप्लाई कैसे करना है ये आपके ऊपर सोच छोड़ता हूँ। कुछ भी रियलिटी थोड़ा सा अपने अंदर लाइए कि खुद को ही पूछिए कि बाहर मुझे कोई पाँच सौ रुपये देने वाला है क्या, अगर नहीं देने वाला है और मार्केट दे रहा है तो क्यों नहीं ले-, लेना चाहूँगा, और लॉस भी हो रहा है पाँच सौ रुपये तो मैं बंद क्यों नहीं कर रहा हूँ उस दिन के लिए। ये खुद से ही पूछना, खुद की गलतियाँ खुद को ही पता होती है, खुद को ही पता होती है, बट सिर्फ वो आदमी एक्सेप्ट नहीं कर पाता, खुद की गलती एक्सेप्ट नहीं करना चाहता, सुधारना नहीं चाहता, इसीलिए लोग जो है वो TRADING में लॉस कर रहे हैं। बुरा लगता है क्योंकि मैं उस फेज़ से गया हूँ, गया हूँ उस फेज़ से। तो ठीक है, तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, but thank you very much जो मैं जो कल जो पिछला वीडियो डाला था उस पर इतना सारा प्यार देने के लिए। बट इस वीडियो से भी आपको कुछ लर्निंग मिली होगी और ऐसा ही कुछ साइकोलॉजिकल जो कंटेंट है, आपको स्ट्रैटेजीज तो हज़ारों मिल जाएंगे, स्ट्रैटेजी की तो यहाँ पे बात ही नहीं है, बात ही नहीं है स्ट्रैटेजी की। स्ट्रैटेजी वैटेजी भूल जाइए, जिसको कुछ आता नहीं है ना वो भी फाइव बार राइट हो जाएगा। प्रोबेबिलिटी का गेम है, क्योंकि कॉइन टॉस करके देख लीजिए पाँच बार या तीन चार बार आ ही जाएगा। बस वो तीन चार बार जब आएगा ना प्रॉफिट, तो बड़ा प्रॉफिट करना है और लॉस छोटा करना है, बस यही गेम है। तो स्ट्रैटेजी का गेम ही नहीं है। स्ट्रैटेजी कोई भी हज़ारों लोग पढ़ा रहे, अदर YOUTUBE चैनल्स आप सर्च कर सकते हैं स्ट्रैटेजी के लिए, बट जो साइकोलॉजिकल बात मैं यहाँ पे बताता हूँ ना मेरे चैनल पे, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो रियलिटी में आप इम्प्रूव कर सकते हो और वो इम्प्रूव करने के बाद आपको रिजल्ट दिखेंगे, ना कि किसी की स्ट्रैटेजी यूज़ करने के बाद आपको रिजल्ट दिखेंगे। जो भी स्ट्रैटेजी बताते हैं उनकी स्ट्रैटेजी उनके पास में भी बैठ के आपने ट्रेड कर ली ना, उनके साथ में बैठ के, मेरे दोस्तों ने मेरे साथ भी TRADING कर लिया या आपने भी मुझसे TRADING मेरे साथ TRADING कर ली, तो आप कर नहीं पाओगे, क्योंकि right time exit, right time entry, ये सब जो बात है वो साइकोलॉजी का है।
तो स्ट्रैटेजी की बात नहीं है, सब गेम Psychology का है। जो मैंने माइंडसेट डेवलप करने के लिए बोला वो माइंडसेट डेवलप करो। खुद को पूछो कि मैं बाहर क्या हूँ, मेरी औकात क्या है, यानी मैं खुद क्या कर सकता हूँ बाहर, उसके ज़्यादा अगर मुझसे मार्केट दे रहा है तो क्यों नहीं ले पा रहा हूँ। तो औकात वाला शब्द अगर बुरा लगा होगा तो माफ़ी चाहता हूँ, बट जो पिछला वाला वीडियो में आपने प्यार दिया तो उस से मुझे समझ में आया कि जो साइकोलॉजिकल बात है वो बात करना बहुत ज़रूरी है और लोगों को वीडियो बहुत पसंद आया, उसमें भी मैंने रियलिटी बताई थी मेरी। ठीक है, तो ठीक है, वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना और बेल आइकॉन को भी दबा देना। इसके बाद जो भी कुछ ऐसा साइकोलॉजिकल वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।